हेलो एवरीवन, देखिए आज का टॉपिक बड़ा बेसिक सा टॉपिक है। आज हम यहाँ square निकालना सीखेंगे किसी भी नंबर का। वैसे तो ये class eighth mathematics chapter number six यानी square and square root का टॉपिक है। एक्सरसाइज हमारे 6.2, क्वेश्चन हमारा 1। इस वीडियो में हम देखेंगे किसी नंबर का square कैसे निकालते हैं। देखो square निकालने के कई तरीके होते हैं, यहाँ पे हम दो तरीकों का इस्तेमाल करेंगे। क्वेश्चन है हमारा find the square of the following numbers. तो पहला नंबर है 32, फिर 35, इस तरह से है क्वेश्चन हमारे। तो पहला है हमारा 32। अब देखिए 32 का हमें square निकालना है। पहले तो समझ लिए कि square को हम लिखेंगे कैसे। थर्टी टू, 32 का हमें square निकालना है। तो देखिए square निकालना मतलब हम इसको लिखेंगे कैसे। 32 का square का मतलब 32 और इसके ऊपर हम छोटा सा 2 बना देते हैं। ये हो गया 32 का square यानी 32 की पावर 2। ठीक है, इसका मतलब क्या होता है, square का मतलब या इसकी पावर का मतलब 2 है। तो जितनी पावर होती है ना उस नंबर को उतनी बार आपस में मल्टीप्लाई करते हैं, यानी 32 इंटू थर्टी टू। तो 32 का square का मतलब क्या हुआ, 32 इंटू थर्टी टू। हमको 32 को 32 से ही मल्टीप्लाई करनी है। अब इसको हम दो तरीके से कर सकते हैं। पहला तो आपका सिंपल प्रोडक्ट है, इन दोनों को सिंपल जो मल्टीप्लाई जैसे करते हैं वो। दूसरा एक और तरीका है, ठीक है। पहले तो मैं आपको सिंपल मल्टीप्लाई करके बताता हूँ। तो देखो 32 को 32 से कैसे मल्टीप्लाई करेंगे, तो पहले आपको मल्टीप्लाई करके बताता हूँ। 32 लिखा, नीचे हमने 32 लिख दिया, लाइन खींची। अब देखो पहला जो है ना ये 2 है, तो इस 2 को पहले ऊपर जितने नंबर हैं, पहले राइट वाला फिर लेफ्ट वाला, या एक और होता तो उससे मल्टीप्लाई करते। तो पहले 2 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे, टू टू ज़ा फोर, फिर 2 को 3 से करेंगे, टू थ्री ज़ा सिक्स। फिर यहाँ पे या तो क्रॉस का साइन लगा दो या फिर 0 भी हम लिख सकते हैं। नेक्स्ट नंबर क्या था हमारा, 3। 2 से हमने मल्टीप्लाई कर दिया ना सबको, फिर बचा हमारा 3। अब 3 को ऐसे ही इन सबसे ऊपर वाली लाइन में सबसे मल्टीप्लाई करते हैं, थ्री टू ज़ा सिक्स, फिर 3 को 3 से, थ्री थ्री ज़ा नाइन। हालांकि मैं ये मान के चल रहा हूँ कि ये आपको मल्टीप्लाई करना आता है, लेकिन फिर भी अगर कोई छोटी क्लास के बच्चे देख रहे हैं तो इस तरह से आप मल्टीप्लाई भी यहाँ से सीख सकते हैं। 3 को 2 से किया, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री को 3 से किया, थ्री थ्री ज़ा नाइन। फिर हम यहाँ पे ऐड कर लेते हैं इनको। कैसे, 4 है, 4 के नीचे कुछ नहीं है तो ये 0 मानेंगे, 4 हो गया ये। 6 और 6, 6 और 6 कितना, 12 होता है, 12 का हम 2 लिखेंगे। 1 जो होता है वो 1 कैरी चला जाता है नेक्स्ट वाले के ऊपर, तो 9 के ऊपर चला गया 1 कैरी, तो 9 और 1 कितना हो गया, 10। ठीक है, तो इस तरह से जो 32 का जो square आया वो कितना आ गया, 1024। ठीक है, ठीक है, तो मैं लिख देता हूँ एक बार, 32 है तो 32 का square कितना आ गया हमारा, हमारा आ गया 1024, 1024। ठीक है, हमने एक मेथड तो अप्लाई किया कि हम इसी को आपस में मल्टीप्लाई कर दें, 32 को 32 से इस तरह से मल्टीप्लाई कर दें। दूसरा एक और हमारे पास तरीका होता है कि हम इसको एक और तरीके से मल्टीप्लाई करते हैं। देखो मैं आपको बताता हूँ कैसे करते हैं।
देखो एक हमारे पास तरीका होता है, थर्टी टू है, थर्टी टू को हम लिख सकते हैं थर्टी प्लस टू। थर्टी टू को हम कैसे लिख सकते हैं, थर्टी प्लस टू। अब अगर हमें थर्टी टू का स्क्वायर चाहिए, स्क्वायर यानी पावर टू, तो इसका मतलब थर्टी प्लस टू लिया और इसके ऊपर हम ब्रैकेट में होल स्क्वायर लगा देते हैं। ये ए है, ये बी है। अब यहाँ पर ए प्लस बी का होल स्क्वायर बन गया। हमारे पास एक आइडेंटिटी होती है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर की आइडेंटिटी क्या होती है, पहले का स्क्वायर यानी ए का स्क्वायर प्लस दूसरा क्या है बी, तो बी का square plus two A B. ठीक है, ए और बी कुछ नहीं है, पहली वाली टर्म का नाम दे दिया ए और दूसरी वाली टर्म का नाम दे दिया बी, यानी ए स्क्वायर यानी पहले वाली टर्म का स्क्वायर, बी स्क्वायर यानी दूसरी का स्क्वायर, फिर टू ए बी टू और पहले मल्टीप्लाई फिर दूसरी टर्म को मल्टीप्लाई। इसी तरह से अब यहाँ पे अगर यहाँ वैल्यू पुट करते हैं तो देखो ये क्या आता है, क्या आएगा, ए का स्क्वायर यानी थर्टी का स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर यानी टू का square plus two A B यानी टू मल्टीप्लाई ए, ए क्या था हमारा थर्टी मल्टीप्लाई बी, बी कितना है टू। देखो थर्टी का स्क्वायर का मतलब क्या है, थर्टी को थर्टी से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। देखो ये बड़ा आसान होता है अगर लास्ट में जीरो हो और एक ही डिजिट है तो लास्ट में एक जीरो यहाँ एक जीरो यहाँ, तो यहाँ पर आ गए हमारे दो जीरो और थ्री थ्री जा नाइन। ठीक है, हम आगे कंटिन्यू करेंगे, पहले मैंने यहाँ पे आपको मल्टीप्लाई करना बता दिया। ठीक है, आगे ये लाइन कंप्लीट कर रहे थे, आप कर देते हैं। टू का स्क्वायर है टू इंटू टू, टू को आपस में ही एक बार मल्टीप्लाई करेंगे, टू इंटू टू कितना हो जाएगा four, plus two into thirty into two, two को थर्टी से मल्टीप्लाई करेंगे कितना हो जाएगा सिक्सटी, और सिक्सटी को टू से मल्टीप्लाई कर देंगे कितना हो जाएगा वन ट्वेंटी। ठीक है, थर्टी को थर्टी से मल्टीप्लाई करके पहले ही लिख दिया था नाइन हंड्रेड, इन दोनों को जोड़ देते हैं, फोर प्लस वन ट्वेंटी कितना हो जाएगा वन ट्वेंटी फोर। अब इनको जोड़ लो जरा, nine hundred plus one twenty four कितना हो जाएगा वन जीरो टू फोर। तो कितना आ गया आंसर इसका वन जीरो टू फोर। देखो यही हमारे पहले आंसर आ रहा था, तो चाहो आप इस तरीके से कर लो, चाहो आप इस तरीके से कर लो, दोनों ही आसान है। अगर कुछ वंस प्लेस पर कम डिजिट हो, यानी कि अगर वन हो, थर्टी वन होता या थर्टी नाइन होता तब भी हम कर सकते थे। थर्टी नाइन को कैसे लिखते थे फोर्टी माइनस वन, फिर ए माइनस बी का होल स्क्वायर लग जाता है। अगर आपको ये पसंद नहीं आता तो आप जो हमारा जो कॉमन तरीका है इस तरह से भी आप कर सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह से हम स्क्वायर निकाल सकते हैं। तो स्क्वायर का मतलब क्या हुआ, किसी नंबर को उसी से मल्टीप्लाई करना है, आपस में एक बार मल्टीप्लाई करना है। ठीक है, इस तरह से हमारे जो बाकी के जो पार्ट है, जैसे थर्टी फाइव है, थर्टी फाइव को भी हम क्या करेंगे, थर्टी फाइव का मतलब थर्टी फाइव को थर्टी फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे, थर्टी फाइव को थर्टी फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे, जो आंसर आएगा मल्टीप्लाई करके वो हमारा आंसर आ जाएगा। ठीक है, इसी तरह से हम मल्टीप्लाई जैसे करते हैं वही मल्टीप्लाई हमारा है ये। ठीक है, इस तरह से हम सारे पार्ट्स कर लेंगे। आई होप कि आपको ये स्क्वायर का मतलब समझ में आया होगा। ठीक है, थैंक यू।